दोस्तों, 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 for sweet lovers, कद्दू की खीर या लौकी की खीर, बिना मावा और बिना कंडेंस मिलके, आसम वाली, देखते हैं हमने इसे कैसे बिनाया है, तो आप देख सकते हैं, यहां पर हमने 1 लीटर फुल क्रीम दूट लिया है, हमने सबसे पहले तो दूद को अच्छे से ओटा लिया, आप देख सकते हैं, यह देखें, दूद में उबाला रहा है, ठीक है, अब क्या करना है हमें, जैसे दूद में उबाला जाए, तो हमने यहां पर आधी लौकी ले रखिए, जिसे उने ग्रीट कर लिया है, ठीक है, आधी की आधी हमने इसमें शाम कर दिया है, ठीक है, अब हमें इसे अच्छी तरीखे से चलाना है, और दूद को रेडियूस कर लेना है, ठीक है, करते हैं, अब आप देख सकते हैं, काफे अच्छे से जोश आ रहा है, और दूद और लौकी, यह सब कुछ दस मिनिट तक हमें यूँ ही करते रहना है, ताक मैं थोड़ी कमी दालती हूँ और यह 5-6 हरी लाइची है जिसे हमने कूट के इसमें शामिल कर दिया है ठीक है उसके बाद भी क्या करना है है उसे भी हमने निकालते रहना है और अगेन 4 मिनिट हमें से चला लेना है अब आप देख सकते हैं ग्रीन फूट कलर है बस एक पिंच हमने इसमें शामिल कर देना है तो आप देख सकते हैं बिल्कुल थोड़ा सा हमने दाला है और बहुत ही ब्यूटिफुल सा ग्रीन कलर आ जाएगा ड्राइ फ्रूट कम दाल रही हूँ बच्चों को बिल्कुल पसन नहीं है आप जितने दालना है शामिल कर लीजेगा अब आप देख सकते हैं इसे हमने अच्छी तरीख से मिक्स कर लिया है अब इसकी कंसिसेंसी देखिए यह हो चुकी है यह इतनी ही पतली होनी चाहिए अदरवाइज थंडी हो और भी गाड़ी हो जाएगी सुमें गैस बन करती हूं गर्म गर्म साफ करते हैं तो दोस्तों देख क्यों दोस्तों फो यह अंकंडिशनल लव और सपोर्ट और अब वो दिन्दु नहीं जब हम गोल प्ले बटन की तरफ तरफ तेजी सिप बढ़ जाएंगे हैं तो दोस्तों इसे कीप शेरिंग, कीप वचिंग, कीप लाइकिंग, अलाहाफेज